Hello everyone and once again welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करेंगे ऐसे कौन से तरीके हैं जिनकी मदद से हम लोग फर्स्ट पार्टी जो डेटा है उसको हम लोग कलेक्ट कर सकते हैं। जिनको नहीं पता है कि फर्स्ट पार्टी डेटा का क्या मतलब है, देखिए बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। जब कभी भी आप किसी भी प्रॉस्पेक्ट की या अपने कस्टमर की नेम, ईमेल, फोन नंबर ऐसी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं, ये हमारी कहलाती है फर्स्ट पार्टी डेटा। इसी तरीके से जो हमारी कुकी बेस्ड डेटा होती है that is basically the third party data, यानी कि जो यूजर की इंफॉर्मेशन है, यूजर की जो एक्टिविटी है वो अब कहां पर है, वो पिक्सल के पास। जैसे फॉर एग्जांपल आपने अपनी Website के ऊपर Facebook पिक्सल लगाया, अब कोई विजिटर आपकी Website के ऊपर जाता है और आप उसकी एक रीमार्केटिंग ऑडियंस बनाते हैं, तो उस विजिटर की जो इन्फॉर्मेशन है वो इंक्रिप्टेड फॉर्म में पिक्सल के पास है। फाइन, ऐसा नहीं है कि वो इन्फॉर्मेशन कि कौन यूजर था, उसका नेम क्या था, उसका ईमेल क्या था, इसका फोन नंबर क्या था, वो आपके पास तो नहीं आ जाती, वो पिक्सल के पास रहती है। और जब पिक्सल बेस्ड आप ऑडियंसेस बनाते हैं तो आप उसमें उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। This is basically called as third party data. अब अगर कहीं पर भी कुकीज बेस्ड जो हमारी ट्रैकिंग होती है या कुकीज बेस्ड जो हमारी ऑडियंस क्रिएशन होती, इसमें प्रॉब्लम आएगी तो डेफिनेटली जो हमारी थर्ड पार्टी डेटा है उसमें समस्याएं आएंगी। और जो जाहिर सी बात है, जैसे कि जिस तरीके से Digital Marketing आगे बढ़ रही है, आज नहीं तो कल ये समस्या थोड़ी बहुत जो आनी है वो शुरू हो जाएगी। अब इस चीज़ का सोल्यूशन क्या है कि हमारे पास अगर लोगों का नेम, ईमेल, फोन नंबर ऐसी इंफॉर्मेशन होगी, फर्स्ट पार्टी डेटा होगी, तो हम डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज से उन्हें कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हमारे पास फोन नंबर है किसी का, तो हमें किसी के ऊपर डिपेंडेंट रहने की जरूरत नहीं है, हम सीधे उनको फोन लगा देंगे। अगर हमारे पास उनका ईमेल एड्रेस है तो हमें किसी कुकी के ऊपर या पिक्सल के ऊपर डिपेंडेंट रहने की जरूरत नहीं है, हम सीधे सीधे उनको ईमेल कर सकते हैं, उनसे डायरेक्ट जो है वो कनेक्ट कर सकते हैं अपने प्रोस्पेक्ट से, या फिर वो हमारे एग्जिस्टिंग कस्टमर्स हो सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मार्केटिंग के ऐसे कौन से तरीके हैं जिनकी मदद से आप फर्स्ट पार्टी डेटा को कलेक्ट कर सकते हैं, कौन सी ऐसी Strategies हैं जिनको फॉलो करके आप फर्स्ट पार्टी डेटा को कलेक्ट कर सकते हैं। तो एक एक करके हम लोग इसको एक्सप्लोर करेंगे। सबसे पहली जो स्ट्रैटेजी है वो सबसे कॉमन स्ट्रैटेजी है, दैट इज कॉन्टैक्ट फॉर्म्स। आप देखते हैं आपकी Website के ऊपर कॉन्टैक्ट फॉर्म्स लगे हुए होते हैं और उनके थ्रू आप लोग जो है वो फर्स्ट पार्टी डेटा को कलेक्ट करते हैं। या फिर यूजर रजिस्ट्रेशन, अगर आपकी कोई वेब ऐप है उसके ऊपर यूजर रजिस्ट्रेशन होता है, वहां से आप लोग जो है वो डेटा को कलेक्ट करते हैं। या मोबाइल एप्लीकेशन है, वहां पर कोई यूजर रजिस्टर करता है, या तो वो डायरेक्टली कर सकता है। डायरेक्टली रजिस्टर करने का मतलब ये है कि जब आप देखते हैं ना किसी ऐप के ऊपर जाते हैं और वहां पर लिखा होता है कि register as a new user, that is basically directly register करना है। या फिर आप क्या करते हो, आप सिंगल साइन ऑन को यूज करते हैं। कई बार आपने देखा होगा किसी ऐप में या वेब पे या वेब ऐप पे आपको इस तरीके से दिखता है साइन इन यूजिंग गूगल या साइन इन यूजिंग Facebook या साइन इन यूजिंग Twitter, तो वहां पर उस चीज की इंफॉर्मेशन को यूज किया जाता है साइन इन करने के लिए। तो ये एक तरीका हो गया जिसके थ्रू आप लोग फर्स्ट पार्टी डेटा को कलेक्ट कर सकते हैं। सेकेंड जो तरीका है that is surveys and polls on social media. इसकी मदद से भी आप लोग जो फर्स्ट पार्टी डेटा है उसको कलेक्ट कर सकते हैं। थर्ड जो है वो हमारा लीड मैग्नेट। इसका एग्जांपल आप लोगों ने कई बार देखा होगा, बहुत सारे लोग जो है वो अपनी चेकलिस्ट वगैरह देते हैं, जैसे आपने एड्स में भी देखा होगा तो लोग एड्स वगैरह से भी अपनी चेकलिस्ट को प्रमोट करते हैं। अब चेकलिस्ट को एड्स के थ्रू प्रमोट करने का सीधा सा मतलब ये है, तो वो एड्स के ऊपर अमाउंट खर्च कर रहे हैं और उसमें भी आपको फ्री में जो चेकलिस्ट है वो प्रोवाइड कर रहे हैं। तो फ्री वाली जो चेकलिस्ट होती है वो एज अ लीड मैग्नेट होती है और उसके बदले में उन्हें आपसे जो है वो आपका नेम, ईमेल, फ़ोन नंबर चाहिए होता है, जिसको वो अपने सीआरएम में पुश करते हैं या ईमेल मार्केटिंग सॉफ्टवेयर के अंदर पुश करते हैं और उसके बाद वो फर्दर आपको नर्चर करते हैं और कोई हाई वैल्यू का प्रोडक्ट या सर्विस फिर आपको बेचते हैं या किसी दूसरे का भी बेचते हैं। That is basically affiliate marketing. तो बहुत सारे एफिलिएट मार्केटर्स भी जो फर्स्ट पार्टी डेटा है उसके ऊपर रिलाई करते हैं, खुद से ऐसे सोर्सेज बनाते हैं जहां से वो फर्स्ट पार्टी डेटा को कलेक्ट कर सके। फिर डिफरेंट डिफरेंट एफिलिएट नेटवर्क्स के साथ जुड़कर डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट जो है उस ईमेल लिस्ट को वो लोग प्रमोट करते हैं। फाइन, सो लीड मैग्नेट का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं और वो दोनों तरीके से कर सकते हैं, ऑर्गेनिकली भी कर सकते हैं, पेड वेज में भी आप कर सकते हैं। पेड वे का मैंने एग्जांपल बताया, ऑर्गेनिकली जैसे मेरे यूट्यूब चैनल का एग्जांपल आप ले ले। फॉर एग्जांपल अगर मैं जो भी ये वीडियो बना रहा हूँ, if I am saying कि भाई अगर आपको ये जो पीपीटी मैंने यहाँ पर मेंशन की ये अगर आपको चाहिए तो you can directly like sign up on Google sheet और समथिंग लाइक that, और फिर वहां पर अपनी इन्फॉर्मेशन देंगे तो आपको जो है वो ये पीपीटी मिल जाएगी। तो this is basically a lead magnet through organic way. I believe चीजें आपको समझ में आ रही होंगी। फोर्थ is, कभी-कभी आप बहुत सारी ऑफलाइन एक्टिविटीज करते हैं या ऑफलाइन इवेंट्स करते हैं, वहां पर भी आप लोगों ने देखा होगा या अटेंड करते हैं अगर आप, तो भी आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत सारे लोग जो है ना वो फॉर्म फिल वगैरह कराते हैं। What is that? That is actually the first party data, right? So ये बेसिकली डिफरेंट डिफरेंट वेज हैं थर्ड फर्स्ट पार्टी डेटा को कलेक्ट करने के। उसके अलावा आपने देखा होगा ब्लॉग्स के ऊपर या वेबसाइट्स के ऊपर न्यूज़ लेटर सब्सक्रिप्शन होता है। तो जब आप न्यूज़ लेटर को सब्सक्राइब करते हैं, चाहे वो वीकली न्यूज़ लेटर हो, डेली न्यूज़ लेटर हो या मंथली न्यूज़ लेटर हो, उसको आप जब सब्सक्राइब करते हैं तो आपको अपना जो ईमेल है वो बेसिकली वहां पर ड्रॉप करना होता है। जैसे ही आप अपना ईमेल ड्रॉप करते हैं वो ईमेल किसी ना किसी ईमेल मार्केटिंग टूल के अंदर चला जाता है, फिर आपको जो है वो नर्चर करके कोई ना कोई प्रोडक्ट या सर्विस दिया जाता है। उसके बाद आपके पास एक सोर्स हो सकता है जो आपकी प्रीवियस लीड्स हैं या जो आपके प्रीवियस ट्रांजैक्शंस हैं, उनको भी आप लोग अपसेल कर सकते हैं या उनको भी आप लोग क्रॉस सेल जो है वो कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि एक बार जो आपका कस्टमर बन गया वो दोबारा नहीं बन सकता, बिल्कुल बन सकता है। कोई दूसरे टाइप का प्रोडक्ट अगर आप इंट्रोड्यूस करें तो उसमें फिर वो काम आता है। तो बहुत सारी जगहों पर जहां आप देख रहे होते हैं कि किस तरीके से फर्स्ट पार्टी डेटा को कलेक्ट किया जा रहा है, कितना मेहनत करी जा रही है, कितना जो अमाउंट है वो उसके ऊपर स्पेंड किया जा रहा है, वो सब इन्हीं सब चीज़ों के लिए किया जाता है। सेवेंथ इज जो मैंने यहाँ पर आपको बताया ऑफलाइन इवेंट्स ही हैं। एट्थ इज फ्री वेबिनार. बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा फ्री वेबिनार्स वो लोग करते हैं, राइट। और फ्री वेबिनार्स के थ्रू वो लोग जो वेबिनार रजिस्ट्रेशन होता है वही उनके लिए फर्स्ट पार्टी डेटा है। फाइन, तो देखो कितना अमाउंट वो खर्च करे, तो बहुत ही एग्जैक्ट और स्पेसिफिक जो इन्फॉर्मेशन है वो मिलती है और जो फर्स्ट पार्टी डेटा होती है ना, उसकी अगर मैं बात करूं क्वालिटी की, तो वो क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। इन टर्म्स ऑफ अगर हम प्रोस्पेक्टिंग की बात करें तो क्वालिटी भी बहुत अच्छी होती है। उसके अलावा बहुत सारे केसेस में आपने देखा हो किसी Website के ऊपर आपको लाइव चैट दिखता है, लाइव चैट दिखता है, सपोर्ट दिखता है। जैसे Website है, इसमें आप राइट साइड में देखते हैं तो लाइव चैट करने के लिए या सपोर्ट लेने के लिए आपको अपना नेम, ईमेल, फोन नंबर वगैरह जो है वो ड्रॉप करना पड़ता है। तो this can be again a source of generating first party data. तो ये छोटी छोटी चीज़ है, बहुत सारे बिजनेसेस मल्टीपल वेज अडॉप्ट करते हैं, बहुत सारे बिजनेसेस एक या दो तरीके ही अडॉप्ट करते हैं, बट अगर किसी भी तरीके से मान लेते हैं किसी तरीके से आपको कम, अ, जो है वो, अ, लीड्स मिल रही है, डेटा मिल रही है, बट दूसरे तरीके से आपको ज़्यादा डेटा जो मिल जा रही है, तो कंबाइंड इफेक्ट होता है। एक बिजनेस बहुत सारे तरीकों को यूज़ करके ना, अ, जो है वो बहुत सारी जो फर्स्ट पार्टी डेटा है उसको कलेक्ट करता है, राइट। तो ये लाइव वाला हो गया हमारा। तो ये बेसिकली कुछ, अ, सात आठ थे यहाँ पर जिनके थ्रू आप लोग जो है वो फर्स्ट पार्टी डेटा को कलेक्ट कर सकते हो। आप भी सोचने की कोशिश करें और डिफरेंट वेज, अ, ढूंढने की कोशिश करें, ऐसे कौन से वेज हो सकते हैं जिनके थ्रू हम लोग फर्स्ट पार्टी डेटा कलेक्ट करते हैं। थर्ड पार्टी तो चल रहा है वो ठीक है भाई, पिक्सल्स लगे हुए हैं, रीमार्केटिंग के कोड लगे हुए हैं, दैट इज फाइन, बट और हम ऐसे कौन से तरीके और ढूंढ सकते हैं जिनसे कि हम लोग बेसिकली फर्स्ट पार्टी डेटा को कलेक्ट कर सके। आशा करता हूं दोस्तों फर्स्ट पार्टी डेटा कॉन्सेप्ट और कलेक्शन के मेथड्स आपको समझ में आए होंगे। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.